हेलो स्टूडेंट्स आज का क्लास को सबको स्वागत यहां पे हमारे यूट्यूब चैनल नर्चॉइस पे जो भी अभी तक मैंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं वो सब्सक्राइब कर लिजिएगा क्योंकि यहां पे आप लोगों को जेन भी की रिलिटेट सारा वीडियो मिल जाएगा और जेन भी जो हमारा 2022 है वहां पे जो मैट आ रहा है वहां से एक टॉपिक आज मैने उठाए ओं है नॉमबर सिस्टम ठीके नॉमबर सिस्टम के भारे में हम आज बात करेंगे और यहां पे नॉमबर सिस्टम का कुछ कोस्चिन लिये हैं उसको स हमने share किया है वीडियो के description पे वहाँ पे आफ जयन कर सकते हैं ठीक है तो आज का पहला सवाल आपके सामने 12,000s plus 1300s plus 210s is equal to तो यह जो तीन नमबर दिया हुआ है तीन नमबर को plus करने से answer हमारा क्या आएगा यहाँ पे यह expanded form में लिखा हुआ है तो पहला है 12,000 यहाँ पे लिखेंगे उसके बाद लिखेंगे 1300 और उसके बाद 210s मतलब 20 तो हमारा answer आगया 0, 2, 3, 3, 1, 1, 3, 2, 0, option 2 यह हमारा सही answer होगा यहाँ पे option 2 is the correct answer यहाँ पे दिया हुआ था था है 12,000 प्लस 1300 प्लस 210 so our answer is option 2 1300, 320 next question number 2 the difference between the greatest number of 4 digits and the smallest number of 5 digits ठीक है यहाँ पे क्या बोला है smallest 5 digit number smallest 5 digit number कौन सा है 1, 2, 3, 4, 5 यह हो गया smallest 5 digit number और greatest 4 digit number यह है 1, 2, 3, 4 और पुछा है क्या पुछा है यहाँ पे difference पुछा है difference क्या आएगा तो difference निकाल लेते हैं यहाँ तो यह आ गया 1 यह है 0, 0, 0 तो difference कितना आ गया 1 आ गया तो यहाँ पे option पे जो option 1 में ही 1 है तो 2 number का जो answer आएगा वो है option number 1 और answer also 1 ठीक है next जोते है question number 3 के तरफ the place value of 5 in यहाँ पे 1, 10, 100, 1000, 10,000, 10,000, 10,000, यहाँ पे जो 5 number है कौन सा place पे है 1, 10, 100, 1000, 10,000 तो 5 का यहाँ पे जो place value आएगा place value होगा 50,000 ठीक है 50,000 जो 3 number का option number 1 पे है देखो 50, sorry वहाँ पे one और एक one है यहाँ ठीक है तो और एक zero लगेगा तो कितना हो गया 5 lakhs ठीक है 5 lakh होगा हमारा answer 3 का answer हैगा 3 यहाँ पे एक था हम लोग नहीं देखे था ठीक है अभी ठीक हो गया तो हमारा answer हैगा कितना 5 lakh ठीक है फिर चलदे question number 4 के तरफ 90,000 and 99 may be written in digit हमको क्या लिखना है digit में लिखना है 90,000 तो पहले 90,000 लिख लेते हैं उसके बाद आता है 90,000 and 99 99 मतलब 0 then double 9 ओके 90,000 99 इसको 99 यहाँ पे कमा लगा दिया उसके बाद 0 double 9 तो हमारा answer आ गया option number 4 तो 4 का जो credential आएगा वो 4 ही होगा नेक्स जबते हैं question number 5 के तरफ the difference between the largest and the smallest numbers of the 3 digit 3 digit का largest number और smallest number का difference निकलना है 3 digit का सबसे largest number है 999 और smallest number है 100 तो 9 से 0 गया तो 9 यहाँ पे 9,91 वहाँ पे answer हैगा 8 तो 899 option 3 option 3 इसका सही answer होगा ठीके फिर चलते हैं question number 6 के तरफ यहाँ पे दिया हुआ है इन number of 36,490 when the digit 6 and 9 are interchanged then the difference between the original and the new number यहाँ पे बोला है कि 36,490 में क्या करना है ना 6 के जगर 9 लिखना है और 9 के जगर 6 लिखना है तो यहाँ पे जो निया नंबर आएगा 3,9,4,6,0 प्लेस चेंज करना है 9 के प्लेस पे 6 लिखना है और 6 पे प्लेस पे 9 लिखना है तो difference कितना आएगा वो पूछ रहा है ठीके तो difference देखो निकाल लेते हैं 0,6,9,7,13,4,9 यहाँ पे 2 कितना आगया 2,970 अप्शन 3 तो 6 का जो सही अंचर आएगा वो होगा अप्शन नंबर 3 ठीके फिर चलते हैं question नंबर 7 की तरह 7 में दिया हुआ है which of the following is the correct expression of 43062 in the term of the power of 10 10 का power में लिखेंगे तो यह जो 4 अप्शन यहाँ पे दिया हुआ है कोन सा सही है तो यहाँ पे देखो यहाँ जो अंसर आएगा हमारा वो होगा 7 का अप्शन 2 2 होगा सही अंसर ठीके यहाँ पे 4 के right side में 4 नंबर है इसलिए 10 to the power 4 है उसके बाद 10 to the power 3 उसके बाद 10 to the power 1 then 0 तो 2 होगा इसका सही अंसर फिर हम चलते हैं question number 8 के तरह find the smallest number which by adding or subtracting to or form an even number will be an odd number वो बोल रहा है कि एक even number से क्या plus और minus करने से हमको odd number मिल चकता है एक even number हम 10 लिखते हैं 10 से क्या plus या minus करने से हमको मिलेगा odd number पहला बना odd number 9 है और 10 के बाद है 11 तो 10 से क्या करने से 9 मिलेगा minus 1 करने से या minus सरी plus 1 करने से तो इसका जो सही अंसर आएगा वो होगा 2 ठीके कोई भी odd number को odd बनाना है तो वहाँ पे 1 odd करना होगा नहीं तो 1 subtract करना होगा तो इसका जो सही अंसर आएगा वो होगा option number 2 नेक्स्ट हम चबते है question number 9 के तरव यहां पर बताया गया है using digits 1057 the greatest four digit number font यहां पर हमको सबसे बड़ा number लिखना है और four digit का लिखना है कौन-कौन सा number को लेके 1 को लेके 0 को लेके 5 को लेके और 7 को लेके तो जब हम greatest number के बात कर रहे हैं greatest number के बारे में तो greatest सबसे बड़ा कौन से यह जो चायत number है यहां पर तो पहला है 7 उसके बाद 5 उसके बाद 1 उसके बाद 0 तो हमारा number आ गया 7510 तो 9 का जो सही answer होगा वह होगा option 4 ठीक है next हम चलते है question number 10 के तरफ यहां पर दिया हुआ है the smallest four digit even number formed by the digit 0123 सबसे छोटा number हमको करना है जो एक even number होगा लेकिन four digit होना चाहिए तो यहां पर लिखेंगे सबसे छोटा number कौन साएगा 1023 लेकिन यहां पर देखो वो बोला है कि formed by the digit 0123 even number लेकिन पहला number जो unit digit 3 है इसलिए तो यह even नहीं है इवेन करने के लिए हम लोग क्लिक सकते है 1032 मतलब 1032 तो 1032 option 2 यह सही answer होगा ठीक है तो 10 number भी complete हो गया आप ही चलते है question number 11 के तरफ तो sum of the greatest and the smallest number of four digits वो बोल रहा है कि four digit बाला सबसे बड़ा नमबर और सबसे छोटा नमबर का sum निकालना है सबसे बड़ा नमबर कोन है 9999 और सबसे छोटा है 1000 तो sum निकाल लो यह होगया 999 यह होगया 10 10999 option 2 होगा इसका सही answer तो 11 का answer होगा option 2 ठीक है फिर चलते है question number 12 के तरफ how many times will the digit 9 occurs writing number from 1 to 100 एक से 100 तक लिखने में 9 जो digit है यह कितने बार हमको लिखना पड़ता है तो 12 नमबर का जो answer हैगा वोगा 20 times कितना time 20 times लिखना पड़ता है जैसे की एक 9 है फिर 19 है फिर 29 है फिर 39 है फिर 49 है फिर 59 है फिर 69 है फिर 79 है फिर 89 है उसके बाद 90 दें 91 92 93 94 95 96 97 98 99 तो कितना आ गया तो कितने बार आ गया 20 तो यह एंसर इस 20 times ओके नेक्स्ट आम चलतें क्वेस्ट नमबर 13 के तरफ क्वेस्ट नमबर 13 क्या दिया है क्वेस्ट नमबर 13 दिया हुए तो smallest odd number formed by using the digits 1034 1034 और 5 ठीक है यह 5 नमबर को लेके हमको smallest odd नमबर लिखना है smallest odd number मतलब पहले smallest number लिख लेते हैं 10345 तो यह odd है यह है यह odd ही है इसलिए इसका जो answer आएगा देखो 10345 option वान आएगा इसका सही answer क्योंकि यह जो नमबर हमने form किया है यह odd number है ठीक है नेक्स होते हैं question number 14 के तरफ how many prime numbers are there between 80 and 100 80 से 100 कितने prime number आते हैं तो 80 के बाद आता है 83 एक आता है और उसके बाद कौन सा number आता है 83 के बाद आता है 89 फिर आता है 97 तो कितना number हो गया 3 नमबर इसलिए answer हो जाएगा 3 जो option 4 में हमारा डालबुल है तीन प्राइम नमबर आएगा पसके बाद आज का last question the number which when multiply by 13 is increased by 180 तो इसको हम कैसे करेंगे वो बोल रहा है कि the number which then multiply by 13 is increased by 180 इसका जो answer होगा तो पहले यहां पे जो option दिया हो है उसमें चेक करते हैं पहला है 15 तो 15 को 13 पर हम multiply करते हैं कि तो 30 में multiply करें तो कितना आएगा 35 जा 65 5 6 जैन 13 वान जा 13 देना आगया कितना 195 तो 195 से 180 माइनस करेंगे तो 15 आ जाता है उसका मतलब 15 ही सही है ठीक है 15 का जो answer हैगा वो आप्सान नंबर वान यह था जोंक कर लें ठीक है फिर तुम लोग के साथ मुलागत होगा नेक्स क्लास में थैंक यू लव यू अ